देखिए इस वक्त मैं अबुधाबी के उस पहले हिंदू मंदिर में मौजूद हूँ जिसका उधगाटन प्रधारमंद्री नरेंद्र मोदी ने अब से थोड़े दिर पहले कर दिया है और प्रधारमत्री नरेंद्र मोदी ने ना सर्थ मंदिर का उखटन किया बलकि आरती में शामिल हुए मंदिर का परकर्मा लगाया और यहाँ पर इस मंदिर को बनाने वाले तमाम श्रमवीरों के साथ भी प्रधारमत्री नरेंद्र मोदी ने मुलाकात की उनका हालचाल पूछा इसके अलावा इस पूरे मंदिर परिसर का प्रधारमत्री नरेंद्र मोदी ने ब्रह्म विहारी स्वामी जी महराज के साथ दौरा किया और एक चीज की जानकारी ली है अपसे थोड़ी देर बाद प्रधारमत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन होने वाला है वो संबोधर में हम आपको सुनाएंगे लेकिन उससे पहले क्योंकि ये जो आबुधावी का भवे मंदिर बन कर तयार है उसकी खूबसूरत तस्वीरें शाम के वक्त की कैसी दिख रहे हैं आपको दिखाता हूं मैं सिंग द्वार की ये तस्वीरें हैं इटैलियन मार्बल से फूरा मंदिर आपको चमकता हुआ नजर आएगा और इसके साथ यहां पर आप देखिए मंदिर के शिखर आपको दिखाई देंगे और इसके अलावा यहां पर प्धारमत्री नरेंदर मोदी अभी इस परिसर के अंदर मौजूद है इसलिए सुरक्षा कारणों के चलते हमें उपर की तरफ नहीं जाने दिया जा रहा है लेकिन जहां तक हमें अनुमती मिली है वहां से हम अपने दर्शकों को इस खूपसूरत और भवे दिवे मंदिर की तस्वीरे दिखा रहे हैं अब उधाबी का यह मंदिर बहुत खास है और इसका आयोध्या से कनेक्शन भी बहुत पुराना है बहुत प्राचीन है क्योंकि जो भगवान स्वामे नरायन जी थे वो आयोध्या से मात्र 18 किलोमेटर के दूर छपिया से ही तालुक रखते रहे हैं और इसके अलावा आयोध्या में राम मंदिर का उधाटन 22 जनवरी 2024 को प्रधारमत्री नरेंद्र मोदी ने किया और अब फरवरी 14 को प्रधारमत्री नरेंद्र मोदी ने आबुधावी के इस पहले हिंदू मंदिर का उधाटन करके यह संदेश दिया है कि किस तरह से जो भारत की संस्कृती है जो भारत का आध्यात्मिक विकास है वो उनकी सरकार के एजिंडे में बहुत टॉप पर है और इस बात का जिक्र प्रधारमत्री मोदी लगातार कई बार कर चुके है जब उन्होंने महाकाल कोरिडोर का उधाटन किया या फिर काशी विश्वनात कोरिडोर का उधाटन किया या राम मंदर का उधाटन हो जो तमाम भारत में तीर्थ है उनके उधाटन से उनके विकास कार्यों से जो संदेश प्रधारमंत्री नरेंदर मोदी ने दिया अब उसी तरह का संदेश यहां अबुधाबी के इस मंदिर के उद्खाटन के बाद से हलाकि यहां का संदेश बहुत व्यापक है यहां का संदेश इस बात को लेकर भी है पूरी दुनिया को कि वसुद है पुटमुकम जो कि भारत का मूल मंत्र है पूरी दुनिया एक परिव यहां से दिया है और इसलिए आप देखिए भारत से हजारों किलोमीटर दूर अबुधाबी में यहां इतने खूपसूरत भव्य और देबे मंदिर का उद्खाटन संभव हो पाया सहयोकतरब आमिराथ भारत की बहुत मदद की इस मंदिर को बनाने में जमीन मुपत में दी तमाम अलग अलग तरह के सहयोक किए और ये सनातन धर्म के मुताबिक जो मंदिर का निर्माड होता है उसका जो विधी विधान है जो पूजा अर्चना है उन तमाम चीजों को भी करने की इजाज़त यहाँ पर सरकार के तरफ से दी गई इसलिए इतना खूबसूरत मंदिर यहाँ पर इस 13.5 एकड में बन कर तयार हुए हलाकि यह पूरा परिसर 27 एकड में है इसमें अन्य सुमिधाएं भी विक्सित की जाएंगी क्योंकि देश और दुनिया से यहाँ पर शद्धालू आने वाले हैं और इसका असर योई की एकॉ और जादा मजबूत होगी क्योंकि जो मंदिर की एकॉनमी होती है वो बहुत सारी चीजों से जुड़ी होई होती है और इसलिए ऐसा कहा जा रहा है कि योई की सरकार ने भी अपना पूरा सहयोग दिया भारत के साथ दोस्ती को निभाया है और प्रधान मंद्री नरेंदर म रखातों महज कुछी मिंटों में योई की सरकार के तरफ से जमीन का प्रस्ताव पास कर दिया गया ये कह दिया गया कि आप जहां चाहते हैं वहां जमीन ले लीजिए और इसी 27 एकड़ में इतना खुब्सूरत मंदिर बनकर तयार हुआ 2019 में नरेंदर मोदी ने ही इस मंद का सम्मान कर रहा है भारत की जो आध्यात्मिक जो मूल है उनको यहां पर सम्मान दे रहा है और ये मंदिर उसी बात की गवाही है और इस वक्त मैं आपको एक बार फिर से इन तस्वीरों को दिखा देता हूँ क्योंकि थोड़ी देर में प्रदान मंद्री नरेंदर मोदी क का भाषण यहां पर होने वाला है और इसके साथ ही यह खुबसूरत मंदिर परिसर आप देखिए जहां आपको रात की रोश्नी दिखाई देगी और इटालियन मारवल भी यहां पर बड़ी संख्या में इस्तेमाल किया गया है इस मंदिर के बारे में आपको विस्तार से को बनाने में लगे रहे जिन्होंने 30,000 पत्थर के टुकडों को तराशा है अलग-अलग समय पर इसके साथ यहां पर लॉक एंड की विधी का प्रियोग किया गया है इस मंदिर को बनाने में और साथी यहां अगर देखिए जो पूरा मंदिर बनकर तयार हुआ है इसमें कैसे पूरे मंदिर की परिकल्पना की गई कैसे इस मंदिर को तयार किया गया कैसे अब उधाबी में एक हिंदो मंदिर का सपना पूरा हुआ देखिए इस रिपोर्ट में पूचा शिखर शानदार नकाशी और प्राचीन भारतिय परंपरा की विरासत समिटे ये मंदिर इसलामिक देश में सनातन के प्रवेश का साक्षी है राजस्थान के गुलावे पत्थरों से बने अबुधाबी के पहले हिंदो मंदिर की भव्यता सबको आकरशित कर रही है ये मंदिर सिर्फ आध्धात और दर्शन का नहीं बलकि भारत युईई की बीच मजबूत रिष्टों का भी प्रमान है 20 अप्रेल 2019 को महंत स्वामी महराज और पिये मोदी ने इस मंदिर का शिला नियास किया था करीब पांच साल बाद मंदिर का उधाटन सनातनी परमपरा की संकल्प शक्ती का नया सूर्योदे है अबुधावी में इस मंदिर का निर्मान बोचन वासी अक्षर पूर्शोत्तम स्वामी नारायन संस्था यानि बीए पियस ने करवाया है मगर इसमें बड़ी संख्या में सनातनीयों का भी योगदान रहा है नरेंदर मोदी प्रधान मंतरी बनने के बाद 2015 में पहली बार UAE के दोरे पर गए थे तब UAE ने मंदिर के लिए 13.5 एकड जगा देने की घोशना की थी 2018 में UAE के प्रिंस ने जमीन दान की 2019 में पियम मोदी की मौजूदगी में शिला नियास हुआ कतर की मीडिया हाउस अलजजीरा में छपी रिपूर्ट के मुताबिक इस मंदिर के लिए एक मुस्लिम बिजनसमेन ने भी 5 एकड जमीन दी थी उत्तर भार के नागर शैली में बना ये मंदिर अद्भुत है मंदिर में कई देवी देवताओं की मूर्टिया है भक्त यहां भगवान श्री स्वामी नारायन और श्री गुनाटी नंद स्वामी की पूजा कर सकेंगे इसके अलावा भगवान श्री कृष्ट और राधा जी की मूर्टी मंदिर में लगी है भगवान राम, सीता, लक्षमन और हनमान जी की पूजा भी यहां होगी भगवान शंकर, पारवती, कार्तिके और गणेश जी की मूर्तियां भी मंदिर में विराजमान है साथी भगवान श्री जगनात, बलभद्र और सुवद्रा जी का दरबार भी इस भब्वे मंदिर में है भगवान श्री श्री निवास और पद्माबती जी के अलावा स्वामी श्री अयप्पा जी के दर्शन भी अबुधाबी के भवे मंदिर में किये जा सकेंगे भगवान श्री राम का दर्बार भी अबुधाबी के हिंदू मंदिर में आप देख पाएंगे राम जी का भवे राम दरबार यहां पर बनाया गया है भगवान शेराम, लक्षमन जी, सीता जी और भगवान शेराम के सेवक हनुमान जी की भी तस्विर आपको यहां पर उनकी प्रतिमा नजर आएगी यानि यहां पर आयोध्या में जो राम मंदिर बना है एक तो उसका मॉडल जहां दिखाई देता है मंदिर में तो वही भगवान राम का पूरा दरबार भी लगाया गया है मुस्लिम देश में बने इस मंदिर के साथ ही महनतु स्वामी महराज का भी नाम बार बार आ रहा है स्वामी केशब जीवन दास जी के नाम से भी पहचान रखने वाले महनतु स्वामी महराज इस समय बीए पिया संस्था के छटे आध्यात्मिक गुरू के पतपर है 1933 में मद्प्रदीश के जवलपुर में जन में महनतु स्वामी महराज ने करेजूशन किया है चात्र जीमन के दौरान हे 1952 में वो महनतु स्वामी महराज B.A.P.S. संस्था के ब्रहम स्वरुप शास्त्री जी महराज के आध्यात्मिक उत्रा धिकारी योगी जी महराज के संपर्क में आये और उनके साथ यात्रा करना शुरू कर दिया 2012 में वरिष्ट साध्यों के उपस्तिती में स्वामी महराज ने महनतु स्वामी को अपना आध्यात्मिक उत्रा धिकारी गोशित किया 13 अगस्त 2016 को महनतु स्वामी भगवान स्वामी नारायन की गुनातीत परंपरा में छटे गुरू की भूमिका में आगे महानतु स्वामी महाराज के नितरत्त में ही अबुधावी में भब हिंदो मंदर का निर्मान हुआ इस मंदिर में भारत के गंगा जमनुविरासत सनातनियों की अनूठी धरोहर है अबुधाबी के हिंदू मंदिर के परिसर में एक गंगा घाट भी बनाया गया है जहां पर हर शाम जब आरती होगी तो लोग इन सीडियों पर बैठ कर यहां आरती में हिस्सा ले सकते हैं इस मंदिर की आरती को देख सकते हैं और इसे कुछ इस तर्स पर तयार किया गया है ताकि ये पूरी तरह से काशी के गंगा घाट की छवी को यहां पर देखा जा सके महसूस किया जा सके मंदिर के हर पत्थर की नकाशी रजस्थान के वर्कॉप में की गई फिर उन पत्थरों को गुजरात के बंदरगा से पानी के जहाज से अबू धाबी पहुँचाया गया मंदिर निर्माण में रजस्थान के बलवा पत्थर और इटालियन मारवल स्टोन का इस्तमाल हुआ है इन पर नकाशी भी भारत में की गई मंदिर में अमिरात का प्रतिनित्तु करने वाले साथ शिखर है अबू धाबी का ये मंदिर कई माइनों में खास है भारत युएई की रिष्टों की मजबूती के साथ ही दुनिया भर में रह रहे करोडों सनातनियों के लिए भी ये कौरब का परतीख है विशाल पांडे, जी मीडिया, अबूध हवी तो देखिए आपने हमारी रिपोर्ट देखी किस तरह से इस मंदिर की परिकल्पना की गई कैसे इस मंदिर को बनाने में इतना बड़ा सहयोग मिला कैसे प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी का योगदान रहा और कैसे योई की सरकार ने भारत की हर संभव मदद की ताकि यह मंदिर बन कर तयार हो आप से थोड़ी देर में प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर लोगों को संभोधित करने वाले हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको इस मंदिर की कुछ और तस्वीरे दिखा देता हूँ क्योंकि मैं इस वक्त मंदिर के जो गर्वगिरे से पहले सिंग्द्वार का हिस्सा है वहाँ पर मौजूद हूँ और इसकी तस्वीरे आप देखिए थोड़े देर बाद जब इस कारिक्रम के समापन होगा तब लोग इस मंदिर में दर्शन करने के लिए भी आएंगे और जो यहां के अतिति हैं पहले आज वही दर्शन करेंगे आने वाले दिनों में एक दो दिन में आम शद्धालू के लिए इस मंदिर की दर्वाजे खोल दिये जाएंगे जो आकर दर्शन पूजन कर पाएंगे यहां पर बनी हुई है पूरी दुनिया इस बात को भी समझना चाहरी होगी कैसे 2014 के बाद से भारत की विदेश नीती बदली और कैसे संयुक्त अरव अमिराद जैसे देश में भी इतना भव्य और देव्य मंदिर बनकर तयार है और योई ने अपना हर संभव मदद किया है और अगर हम खाड़ी के देशों की बात करें आज सुबह जब मैंने विदेश सचीव से इस बारे में एक सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि खाड़ी के देशों के साथ भारत के संबंद लगातार और जादा बेहतर हो रहे हैं प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी इससे और बड़ी मुलाकात होनी है वहां के प्राइम मिनिस्टर के साथ में और उस मुलाकात को भी काफी एहम माना जा रहा है क्योंकि खाड़ी का एक महत्पूर्देश कतर भी है और हाली में कतर ने भारत के आठ नागरिकों को रिहा किया है जिने फासी की सजा दी गई थी तो ये बडली हुई विदेश नीती है ये भारत की कूट नीती का जलवा भी कहा जा सकता है कि जो भारतिये जिने फासी की सजा सुना दी गई थी उन्हें भी रिहा किया गया हालाकि पूरी एक नयाईक प्रक्रिया का पालन कतर में किया गया है अब आप देखिए कुछी सेकंड मे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी अपना संबोधन देने वाले हैं यहाँ पर लोगों को संबोधित करने वाले हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी खुद इस बात को बताएंगे कि कैसे 2015 में उन्होंने यहां UAE को एक प्रस्ताव दिया और उसके बाद 2019 में इसका शि मोधन है वो अपसे कुछी सेकंड में शुरू होने वाला है और कुछी पलो में प्रधानमत्री नरेंद्र मोधी के भाषन को आप सुन पाएंगे और प्रधानमत्री नरेंद्र मोधी मंदिर के बारे में बिस्तार से यहां लोगों को बताएंगे पुरी दुनिया को बताए ये अपने आप में एक बड़ी कामियाभी भारत के लिए है, बिए पिय संस्था के लिए है और हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में यकीन करने वाले विश्वास रखने वाले जो लोग हैं उनके लिए भी ये एक बड़ा आवसर है कि आबुधाबी में एक बड़े हिंदू मं का उद्गाटन संभव हो पाया है और इसका शेव BAPS संस्था की तरब से प्रधार मत्री नरेंद्र मोदी को दिया जा रहा है